MetabolismoTV में आपका स्वागत है, जो आपके मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का स्रोत है। एक विनाशकारी बीमारी को हराना। जो मैं फ्रैंक सुआरेज हूँ, मोटापा और मेटाबॉलिज्म का विशेषज्ञ। आज मैं आपके साथ कुछ अनुभव साझा करना चाहता हूँ जो मैंने किए हैं। चूँकि मैं लोगों को वजन कम करने, पतला होने, मधुमेह को नियंत्रित करने, स्वास्थ्य को पुनः प्राप्त करने, ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने में मदद करने के लिए समर्पित हूँ, तो मुझे दुनिया भर से जानकारी मिलती है। स्पेन, अर्जेंटीना, ज्वाइटाउजेंडाइन, Colombia, Costa Rica, Panama, Ecuador, सभी देशों से मुझे जानकारी मिलती है। जहां भी स्पेनिश बोलने वाले लोग हैं वे मुझे लिखते हैं, और मुझे अफगानिस्तान, इटली, विभिन्न देशों से भी लोग लिखते हैं। और फिर मैं विभिन्न स्थितियों से पोषित होता हूं जो लोग अपने जीवन में अनुभव कर रहे हैं, जिन्हें वे समझ नहीं पाते, जो डॉक्टरों के पास जाते हैं, समाधान नहीं पाते। और लगातार मुझे लोग मिलते हैं जो कहते हैं कि मुझे एक समस्या है, एक गंभीर बीमारी है। कैटास्ट्रॉफिक बीमारी क्या है? एक कैटास्ट्रॉफिक बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो एक आपदा होती है, यानी जो आपकी जान ले सकती है। हम लू गेहरिग की बीमारी के बारे में बात कर रहे हैं जो पूरी मांसपेशियों को क्षीण कर देती है। हम कैंसर के बारे में बात कर रहे हैं। हम एक ऐसी मल्टीपल स्क्लेरोसिस के बारे में बात कर रहे हैं जिसे नियंत्रित नहीं किया जा सकता। हम विनाशकारी बीमारियों के बारे में बात कर रहे हैं। तो जब किसी का प्रियजन, एक बेटा, एक माँ, एक पिता, एक भाई किसी गंभीर बीमारी से प्रभावित हो रहा होता है, तो चिकित्सा के पास वास्तव में बहुत सारे समाधान नहीं होते हैं, क्योंकि चिकित्सा लक्षणों के साथ बहुत काम करती है और कारणों के साथ नहीं। क्या मैं एक क्षण के लिए बोर्ड पर जाऊं ताकि मैं समझा सकूं कि मैं क्या करूंगा? सही। और मैंने क्या सीखा है, मैं क्या करूंगा? ए, और यह मेरे अपने परिवार में, यहाँ तक कि मेरी अपनी माँ के साथ भी, जो एक समय पर गंभीर बीमारी के प्रकार की समस्याओं से गुजर रही थी, के साथ जीवंत अनुभव है। जब कोई प्रियजन जिसे आप बहुत प्यार करते हैं दिन ब दिन बिगड़ रहा हो और अपनी जीवन शक्ति, अपनी ऊर्जा खो रहा हो और डॉक्टर दवाइयाँ देना शुरू कर देते हैं, तो यह अच्छा होगा, है ना, यह जानना कि कौन से समाधान तार्किक हो सकते हैं और जो उस विनाशकारी बीमारी की प्रगति को रोकने का मार्ग खोल सकते हैं। देखिए, चिकित्सा, सही कहा, चिकित्सा वास्तव में कई अच्छी चीज़ें करती है। उदाहरण के लिए, चिकित्सा ने मेरी खुद की जान बचाई है। एक बार मुझे अपेंडिसाइटिस हुआ, मुझे ले जाया गया, मेरा ऑपरेशन किया गया, मुझे एनेस्थीसिया दिया गया और मेरी जान बचाई गई। और इसलिए मैं आपसे यहाँ बात कर रहा हूँ। मैं लगभग मर ही गया था, मुझे पेरिटोनाइटिस था, लेकिन उन्होंने मेरी जान बचाई। तो एक दुर्घटना, सूजन के क्रॉनिक मामलों के लिए दवाएं बहुत अच्छी हैं, लेकिन वास्तव में मैंने नहीं देखा कि चिकित्सा के पास विनाशकारी बीमारियों के लिए कुछ भी है। जो उनके पास है वह यह है कि उदाहरण के लिए चिकित्सा लक्षणों के साथ बहुत काम करती है।
लक्षण मतलब अगर कुछ सूजा हुआ है तो उसमें कॉर्टिसोन डालेंगे, दर्द हो रहा है तो एक एनाल्जेसिक मतलब एक एस्पिरिन, एक टाइलेनॉल, जो भी हो। सूजन है तो कुछ ऐसा जो सूजन को कम करे, तरल पदार्थ को रोक रहा है तो एक डायूरेटिक, मतलब ये सब लक्षण हैं। ठीक है। अब लक्षण से परे मुझे हमेशा कारण ढूंढना थोड़ा अधिक दिलचस्प लगता है। मैं हमेशा सोचता हूं कि कुछ भी बिना कारण नहीं होता। ये वही है जो अनुभव ने मुझे सिखाया है। कुछ भी बिना कारण नहीं होता। मतलब अगर बारिश हो रही है तो इसका कारण बादल है। अगर बादल हैं तो इसका कारण ये है कि बादलों में पानी है, और अगर बादलों में पानी है तो इसका मतलब है कि ज्वाइटाउजेंडाइन ग्रह पर कहीं ना कहीं पानी वाष्पित हुआ और ऊपर चला गया। मतलब मैं हमेशा सोचता हूँ कि हर चीज़ का एक कारण होता है। तो अगर मेरे पास धुआं है, सही धुआं, इसका मतलब हो सकता है कि कहीं आग लगी है। अब मैं पूरा दिन धुआं उड़ाने में बिता सकता हूँ, लेकिन अगर मैंने उस शापित आग को नहीं बुझाया तथा तो मुझे धुआं मिलता ही रहेगा। तो मुझे हमेशा ये जानने में दिलचस्पी होती है कि कारण क्या है, कारण यही मुझे दिलचस्पी है। तो एक गंभीर बीमारी में दिलचस्प बात यह होगी कि कारण क्या है। मेरा अनुभव मुझे बताता है कि जब मैं हज़ारों बीमार लोगों के साथ काम करता हूं जो अनियंत्रित मधुमेह के साथ आते हैं, जो अंग कटवाने के कगार पर हैं, जो अपनी दृष्टि खो रहे हैं, वह व्यक्ति पहले ही नपुंसक हो चुका है। इस प्रकार की सभी चीज़ें जो मैं रोज़ देखता हूं, है ना, मेरे लिए दिलचस्प बात यह होगी कि कारण की खोज की जाए। मैंने जो चीज़ें देखी हैं और आपसे साझा करना चाहता हूं वह यह है कि लगभग सभी समस्याएं भोजन या आहार के माध्यम से आती हैं। कुछ ऐसा जो खाया जा रहा है जिसे शरीर सहन नहीं कर पाता, जिसके खिलाफ शरीर प्रतिक्रिया करता है, या फिर पोषक तत्वों की कमी या विषाक्त पदार्थों के कारण। उदाहरण के लिए लगभग सभी गंभीर बीमारियां जो मैंने अनुभव की हैं, चाहे वह प्रियजनों में हों या अन्य लोगों में, और जो नेचुरल स्लिम सिस्टम के सदस्य थे जिनके पास एक अस्थायी गंभीर बीमारी थी जैसे कि कैंसर, तो मैंने काफ़ी खोजबीन की और उनसे बात करने की कोशिश की। मैंने पाया कि या तो उनकी खान पान की आदतों में समस्याएं थीं, वे ऐसे खाद्य पदार्थ खा रहे थे जो शरीर को नुकसान पहुंचा रहे थे, या फिर विटामिन, खनिजों जैसी आवश्यक चीज़ों की कमी थी जो शरीर को अपनी रक्षा करने के लिए चाहिए होती हैं, या फिर भारी धातुओं, पारा, सीसा, आर्सेनिक, फ्लोराइड जैसे विषाक्त पदार्थों की उपस्थिति थी। हमने ऐसे लोगों को पाया है। तो अब अगर मुझे कारण ढूंढना है तो मुझे पता है कि एक गंभीर बीमारी है, मुझे उन तीन क्षेत्रों में से एक में देखना होगा। अब खोजने के लिए उपकरण क्या है, मैं उन्हें संक्षेप में कवर करूंगा। ठीक है, यदि आपके परिवार में कोई है, कोई प्रियजन जो किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित है, तो मैं यही करूंगा। सबसे पहले मैं कारण को खोजना चाहता हूं, मैं कारण पर ध्यान केंद्रित करना चाहता हूं। मैं क्या कर सकता हूं ताकि इस व्यक्ति की मृत्यु ना हो। सही, उनमें से एक है आक्रामक खाद्य पदार्थ। और अगर आप MetabolismoTV में उन एपिसोड्स को खोजते हैं जो आक्रामक खाद्य पदार्थों के बारे में बताते हैं, तो आपको लगभग सात या आठ एपिसोड मिलेंगे। वहाँ मैं आपको समझा रहा हूँ कि आप ग्लूकोमीटर, ग्लूकोज मापने वाला यंत्र का उपयोग कैसे करें। ये है, ये कभी असफल नहीं होता। ये आपको बिल्कुल बताता है कि क्या कोई भोजन आपके शरीर को तनाव दे रहा है, इसे करना आना चाहिए। लेकिन अगर आप MetabolismoTV पर आक्रामक खाद्य पदार्थों के एपिसोड देखते हैं तो आप जान जाएंगे कि अपने आक्रामक भोजन का पता कैसे लगाना है। अब एक और चीज़ जो एक कारण है, सही, एक और चीज़ जो एक, ये एलर्जी, एलर्जी आक्रामक खाद्य पदार्थ और एलर्जी एक ही चीज़ नहीं है। तो आक्रामक खाद्य पदार्थ वे खाद्य पदार्थ हैं जिनका तंत्रिका तंत्र पर प्रभाव पड़ता है। एलर्जी का प्रभाव प्रतिरक्षा प्रणाली पर पड़ता है। ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं। शरीर में विभिन्न प्रणालियां होती हैं। यह प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रभावित करता है, है ना? उदाहरण के लिए जब कोई व्यक्ति कुछ ऐसा करता है जिससे उसे एलर्जी होती है तो उसे खुजली होगी, उसे बलगम निकलेगा, उसे सिरदर्द होगा। ये एक प्रतिक्रिया है। एलर्जी को एलर्जी इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एक त्वरित प्रतिक्रिया है। त्वरित आ, मतलब जल्दी, यानी अगर आप एक मूंगफली खाते हैं और आपको एलर्जी है तो आपकी श्वासनली बंद हो सकती है और आप वहीं मर सकते हैं। एलर्जी तुरंत होती है। अब शरीर में एक और प्रणाली है जो एलर्जी नहीं है, इसे असहिष्णुता कहते हैं। असहिष्णुता। अगर मैं किसी व्यक्ति के साथ काम कर रहा हूं जो एक गंभीर बीमारी से पीड़ित है तो मैं यह देखना चाहता हूं कि क्या कोई आक्रामक तत्व हैं जो इसे पैदा कर रहे हैं, क्या कोई एलर्जी है जो इसे पैदा कर रही है, यानी असहिष्णुता। असहिष्णुता को प्रकट होने में समय लगता है और इसमें एक दिन, दो दिन और कभी-कभी चार दिन तक लग सकते हैं, ठीक है। लेकिन मूल रूप से यह प्रतिरक्षा प्रणाली के एक हिस्से पर हमला है जिसे इनैट इम्यून सिस्टम कहा जाता है। इनैट मतलब, माफ़ कीजिए, यह सेकेंडरी है और इसलिए शरीर में दो हिस्से होते हैं। इनैट जो जल्दी प्रतिक्रिया करता है, जो हमारे जन्म से ही होता है, और दूसरा जो समय के साथ विकसित होता है। अब आक्रामक खाद्य पदार्थों की खोज करने के लिए यदि कोई गंभीर बीमारी है तो आप उस कारण को देखना चाहते हैं जो शरीर में उस नुकसान का कारण बन रहा है। आप एक ग्लूकोमीटर का उपयोग करते हैं। तो यहाँ समाधान है, यहाँ आपके लिए एक ग्लूकोमीटर है ताकि आप ज़्वाइटाउजेंडाइन की एलर्जी आ, की जांच कर सकें। इसके लिए एक परीक्षण का उपयोग किया जाता है जिसे एलिसा परीक्षण कहा जाता है। यह एक परीक्षण है, आपका खून निकाला जाता है और विभिन्न खाद्य पदार्थों के साथ मिलाया जाता है यह देखने के लिए कि खाद्य पदार्थों पर प्रतिक्रिया होती है। इस परीक्षण को एलिसा परीक्षण कहा जाता है। और प्रतिरक्षा प्रणाली की प्रतिक्रिया की जांच करने के लिए एक परीक्षण है जिसे अल्काट परीक्षण कहा जाता है, जिसने एक तकनीक विकसित की है जहां वे मूल रूप से उन खाद्य पदार्थों के कारण रक्त में होने वाली सूजन को मापते हैं। तो अगर आपके पास कोई गंभीर बीमारी है तो यहाँ आपके पास तीन उपकरण हैं। आक्रामक खाद्य पदार्थ, ये देखने के लिए कि क्या कोई खाद्य पदार्थ आपके तंत्रिका तंत्र को उत्तेजित कर रहा है। एलर्जी, जिसे यह देखने के लिए एलिसा परीक्षण के साथ भी किया जाता है कि क्या कोई भोजन रक्त को सूजन कर रहा है, या यहाँ तक कि अल्कल परीक्षण जो प्रणाली के एक अन्य हिस्से का परीक्षण करता है। अब इन तीनों को करने के बाद इसके अलावा मैं विषाक्त पदार्थों और भारी धातुओं की जांच करूंगा। अगर मेरी माँ इस स्थिति से गुजर रही है जिसे मैं बहुत प्यार करता हूं और देख रहा हूं कि वह मर रही है, तो मैं सभी विकल्पों की तलाश करूंगा जो भी मेरे पास हैं, यह जानने के लिए कि समस्या का कारण क्या है। मैं यह इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सच्चाई हमेशा जीतती है।